Hello friends, welcome to Pimpalkar academy और मैं हूं Harsha PIMPALKAR. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं आयोनियन संप्रदाय। जो महत्वपूर्ण दार्शनिक संप्रदाय है उनको ही दार्शनिक स्कूल भी कहा जाता है, जिनमें जिन्होंने इस सृष्टि की उत्पत्ति की तार्किक एवं वैज्ञानिक व्याख्या की थी, यानी तार्किक रूप से भी, लॉजिकली भी रूप से और साइंटिफिकली रूप से भी जिन्होंने इस सृष्टि की उत्पत्ति के बारे में कहा था। तो चलिए देखते हैं, ये वीडियो फ्रेंड्स उन्हीं के बारे में है। तो ये है आयोनियन संप्रदाय। तो आयोनियन संप्रदाय यूनान में स्थित एक प्रमुख दार्शनिक संप्रदाय एवं दार्शनिक एक स्कूल था। इनका केंद्र यूनान में मिलेटस नामक स्थान था, जिसमें आयोनियन स्कूल में ने सर्वप्रथम दर्शन को एक तार्किक रूप एवं वैज्ञानिक यानी साइंटिफिकली पद्धति के रूप में इन्होंने स्थापित किया था। तो जिसमें थेलिस, एनेक्सिगोरस एवं एनेक्सीमेनिस को माना जाता है। मेनिस तो इसमें प्रारंभिक आयोनियन संप्रदाय माना जाता है इन्हीं को। तो इन तीनों दार्शनिकों ने क्या कहा था, सृष्टि की उत्पत्ति की तार्किक एवं क्या कहती वैज्ञानिक व्याख्या इन्होंने ही की थी, इसीलिए ये तीनों ही क्या है महत्वपूर्ण दार्शनिक मा-, माने जाते हैं आयोनियन संप्रदाय के। तो हमारे थेलिस जी को क्या लगता है कि इस मूल सृष्टि की उत्पत्ति किससे हुई, तो वो कहते हैं जल से, यानी वाटर से हुई है, उनको वही तत्व महत्वपूर्ण लगा। तब फिर एनेक्सिगोरस आए, वो कहते हैं उन्होंने तार्किक बुद्धि का विचार विमर्श किया, वो कहते हैं नहीं नहीं नाउस से हुई है। फिर आए एनेक्सिमेनिस, वो कहते हैं उनको क्या लगा कि वायु है, एयर है। फिर हेराक्लिटस जी आए, जिन्होंने वो कहते हैं कि इस मूल सृष्टि की मूल उत्पत्ति का एकमेव ही एक तत्व है, वो है अग्नि है, फायर है। फिर एनेक्सिमेंडर आए, वो कहते हैं नहीं नहीं अनिश्चित द्रव्य को सृष्टि के रूप मूल के मूल यानी सृष्टि के मूल कारण के रूप में उन्होंने स्वीकार किया था। और इन दार्शनिकों ने सृष्टि की प्रकृ-, प्राकृतिक व्याख्या की है, यानी ये क्या है हमारे प्राकृतिक के रूप में ही उन्होंने तत्व को माना था। जल, नाउस, वायु, अग्नि और अनिश्चित द्रव्य, ये क्या है प्राकृतिक व्याख्या ही तो कर रहे हैं ये लोग। तथा केवल एक ही तत्व को सृष्टि के मूल कारण के रूप में इन्होंने स्वीकार किया था। अर्थात वो कहते कि सृष्टि की उत्पत्ति के संबंध में इन सभी का एक मत हमको दिखाई देता है और वो है एक तत्ववादी, यानी इन सभी में एक ही बात कॉमन थी जिन्होंने सृष्टि के मूल रूप में उन्होंने स्वीकार किया था, वो है एक तत्ववादी कहा जाता है उन्हें। तो आयोनियंस स्कूल में जेनोफेंस तथा एम्पेडोक्ल्स ने सृष्टि की व्याख्या की एक तत्ववादी व्याख्या को ये क्या करते हैं, स्वीकार नहीं करते, इनको स्वीकार नहीं थी ये जो व्याख्या है। तो इसीलिए जेनोफेरंस ने जल और मिट्टी को सृष्टि के मूल तत्व के रूप में इन्होंने स्वीकार किया था। ये कहते हैं नहीं नहीं जल ही नहीं है तो उसमें और एक तत्व आता है, वो है मिट्टी यानी माटी। इसीलिए इन्होंने इन्होंने एक तत्ववादी को नहीं माना था। वो कहते हैं जेनोफेरंस आए तो वो कहते हैं जल तो है और मिट्टी भी होनी चाहिए सृष्टि के मूल तत्व के रूप में। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लेके आए थे आयोनियन संप्रदाय। तो वो कहाँ पे था? यूनान में था। और उसका केंद्र का कौन से स्थान पर था? ये मिलेटस मिलेटस में था। तो इसमें तार्किक और वैज्ञानिक क्या कहता, तार्किक और वैज्ञानिक की बात यहाँ पे की थी। इसीलिए यहाँ पे तीन दार्शनिकों की सृष्टि की उत्पत्ति की तार्किक एवं वैज्ञानिक व्याख्या की जाती है, वो है हमारे थेलिस जी, एनेक्सिगोरस और एनेक्सिमेनिस। तो इसीलिए थेलिस ने जल तत्व को माना था, एनेक्सागोरस ने नाउस को, एनेक्सिमेनिस ने वायु को, हेराक्लिटस ने अग्नि को और एनेक्सिमेंडर ने अनिश्चित द्रव्य को। और ये ये जो मैच द पेयर है फ्रेंड्स, UGC-NET में हमेशा ही पूछे जाते हैं। तो इनमें सब में एक कॉमन बात क्या थी, तो वो क्या थे, प्राकृतिकवादी व्याख्या करते थे और एक तत्ववादी थे। फिर आए हमारे फिनो जिनो जिनोफेनस, वो कहते हैं नहीं नहीं जल है तो क्या है, मिट्टी भी होनी चाहिए सृष्टि के मूल तत्व के रूप में, इसीलिए ये है आयोनियन संप्रदाय। तो thank you, thank you for watching my video friends. और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।